Hello guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। आप लोगों का वेलकम है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आप सभी को राधे राधे। सो यहाँ पे हो रहा है मॉर्निंग का टाइम और मैं आई हुई हूँ राशन लेने। तो ये भी हर महीने की ना एक टेंशन होती है राशन लाना। तो पता है कभी कभी तो ऐसा होता है कि मेरे को दो बार जाना पड़ता है राशन लेने के लिए, वापसी आ जाती हूँ, फिर तीसरी तीसरी बार में राशन मिलता है। तो ये भी एक काम ही होता है मतलब क्योंकि ज़्यादातर जो घर में औरतें होती हैं वही लेने <laughs> आती हैं। आप आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे कितनी भीड़ हो रही है। तो यहाँ पे मैं अपना आधा घर का काम करके आ चुकी हूँ और आधा रह रहा है। फिर उसके बाद घर पहुँच के मैंने फिर अपना जो बचा हुआ काम था वो किया। उसके बाद यहाँ पे मैंने बना दी है सीताफल की सब्ज़ी। वैसे ना रात की सब्ज़ी भी थोड़ी सी रखी हुई थी, पर ये सीताफल ताज़ा ताज़ा था ना तो मैंने सीताफल की सब्ज़ी भी बना दी है। और उसके बाद यहाँ पे मैं सेक रही हूँ रोटी। बच्चे स्कूल से आ चुके हैं तो मैंने कहा चलो बच्चों के लिए रोटियाँ सेक देती हूँ। जब बच्चे स्कूल जाते हैं ना तो मैं उनको लंच वगैरह दे देती हूँ। कभी कभार ऐसा होता है कि बच्चों का मन नहीं होता है तो वो मैक्रोनी या पास्ता ये सब चीज़ें बनवा लेते हैं। बाकी रोटी पराठा ये सब चीज़ें बना के दे देती हूँ। और अब तो सर्दियाँ आ गई हैं, आप लोगों को पता है कि आलू वालू के पराठे वगैरह बनते हैं। तो यहाँ पे तो अभी मैं सुबह मतलब दोपहर का टाइम हो रहा है तो यहाँ पे सीताफल की सब्ज़ी और रात की सब्ज़ी रखी हुई है। तो वो और ये हो रहा है शाम का टाइम, तो यहाँ पे मैं मंदिर में जला रही थी दिया। और आज ना Devuthani ekadashi है, आप लोगों के पास ये व्लॉग थोड़ा सा लेट पहुँचेगा, उसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ क्योंकि मैं व्लॉग की एडिटिंग नहीं कर पाई थी। तो यहाँ पे मैं शाम की कर रही थी दिया बाती। दिया बाती करने के बाद यहाँ पे मैंने ना चावल का जो चावल होते हैं ना हमारे, तो चावलों को मैंने मिक्सी में पीस लिया है। और मिक्सी में पीसने के बाद ना मैंने उनको ना पानी डाल के ना भिगो दिया है और उससे हम बनाएंगे देव। और उसके बाद जो हमारी गेरू होती है ना, आप लोग जानते होंगे, काफ़ी सारे लोग जानते होंगे गेरू, ये जो रेड कलर की दिख रही है ना, जो जब ग्रहण वगैरह पड़ता है तो प्रेग्नेंट लेडीज़ों के पेट वगैरह पे लगाते हैं गेरू। तो यहाँ पे मैंने गेरू भी घोल ली है और वो जो चावल का आटा है उससे उसे भी घोल लिया। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ देव। बहुत सारे लोगों के यहाँ पे Devuthani ekadashi वाले दिन पूजा होती होगी और अब की बार Devuthani ekadashi पे खाटू श्याम बाबा का बर्थडे भी था, तो काफ़ी सारे लोगों ने बर्थडे भी सेलिब्रेट किया होगा खाटू बाबा का, जो खाटू श्याम बाबा के भक्त हैंगे। तो ये देखिए हम बना रहे हैं देव। तो आप में से किस किस ने देव बनाए थे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। जब मैं अपने मायके में थी ना तो जो हमारे बाबा थे, मतलब मेरे पापा के जो पापा थे हमारे बाबा, तो वो दूसरे तरीके से बनवाते थे। लेकिन अब मेरे को मतलब ये है कि धीरे धीरे जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है वैसे वैसे हमें थोड़ी सी मेच्योरिटी आती रहती है, हम चीज़ों को और बेहतर और अच्छा करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ देव। तो आप लोगों में से किस किस के यहाँ पे इस तरीके से देव बनते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। इसके लिए गन्ना चाहिए होता है, सिंगाड़े चाहिए होते हैं, शकरकंदी चाहिए होती है, मूली चाहिए होती है और अनाज चाहिए होता है। फिर यहाँ पे हम पूजा करते हैं, अपने देवों को बुलाते हैं, बोलते हैं कि आज के दिन से ना शादियाँ स्टार्ट हो जाती हैं, मतलब शादियाँ शुरू हो जाती हैं। आज के दिन से आप कोई भी शुभ कार्य कर सकते हो, जैसे सगाई हो गया, गोद भराई हो गया या फिर शादी वगैरह हो गई, ये सब चीज़ें आप लोग आज से चालू हो जाएगी। तो ये बना दिए हैं मैंने देव।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने
आज Devuthani ekadashi है तो मैंने यहाँ पे देव बना दिए हैं, आप लोगों ने देखे हैं। तो इसके लिए मैंने गेरू का यूज़ किया था और थोड़ा सा चावल होते हैं ना तो चावल को मैंने पीस लिया था तो चावल का भी मैंने पेस्ट बना लिया है और अब मेरे देव बन चुके हैं तो अब मैं करूँगी पूजा। तो अब मैं करूँगी पूजा तो चलिए पूजा के लिए क्या क्या चीज़ें चाहिए वो मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। तैयारी मैंने सारी कर ली है, बस अब मुझे पूजा करनी है। थोड़ा सा मैं लेट हो गई हूँ, पर वैसे तो आज पूजा होएगी। तो यहाँ पे मैंने ले लिए शकरकंदी और सिंगाड़े, मूली, गन्ना, ये सब चीज़ें चाहिए होती हैं पूजा के लिए। और मैं यहाँ पे अब थोड़ा सा तैयारी कर लेती हूँ, उसके बाद आप लोगों से मिलती हूँ।
सो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने देव तो बना दिए थे, पर देव बनाने के बाद ना मैं भूल गई थी कि दर, हमारे घर में मतलब जितने भी दरवाजे होते हैं ना तो वहाँ पे ना इस तरीके से आ, कुछ ना गोले से बनाए जाते हैं, जैसे पाँच या सात बनाए जाते हैं। बीच में हम बनाते हैं वाइट कलर के और चारों तरफ इसकी गेरू से हम इस तरीके से बना देते हैं। तो बस मैं ना <laughs> जल्दबाजी इसलिए हो रही थी मुझे क्योंकि मैं थोड़ा सा लेट हो गई थी। थोड़ा सा लेट ये मतलब कि सात बजे थे और हमारी गली में ना किसी के यहाँ पे खाटू जी का बर्थडे मनाया जा रहा था, तो वो भी तो मैंने किचन पे और दोनों कमरों के गेटों पे बना दिए थे। और उसके बाद यहाँ पे मैंने कर ली है पूरी तैयारी, मूली वूली और ये दिए वगैरह भी मैं तैयार कर रही हूँ क्योंकि दरवाज़ों पे भी दिए रखूँगी और यहाँ पे भी दिया रखूँगी। तो यहाँ पे बस मैं तैयारी कर ही रही थी, तो तब तक मम्मी भी आ गई थी। तो मम्मी से मैंने बोला कि चलो, फिर मम्मी बोलने लगी कि वहाँ तक ना बाहर तक ना सीढ़ी भी बना दो। तो आप लोग <laughs> देख रहे हैं कि मैं यहाँ पे ना सीढ़ी भी बना रही हूँ। इस तरीके से मैंने गेरू से पूरी लंबी सी लाइन खींच दी है और उसके बाद ये मैं सीढ़ी को थोड़ा सा डेकोरेट करती हूँ। तो कहते हैं कि ना इससे ना जो हमारे देवता होते हैं वो चढ़ के आते हैं। देखो बड़े बूढ़ों से हमने जो चीज़ें सीखी हैं तो उनको करते हैं और करना मुझे तो अच्छा भी लगता है यार, मैं सही बताऊँ ना, काफ़ी लोग बोलते हैं कि ये सब चीज़ें नहीं होती, बट मुझे अच्छा लगता है इस तरीके से ना घर की चीज़ों को फॉलो करना। तो यहाँ पे मम्मी आ गई थी तो मैंने बोला कि तुम ही पूजा कर दो और मैं यहाँ पे बना रही थी अभी देव वगैरह बना रही थी और सब जगह दिया रखने की तैयारी कर रही थी क्योंकि तुलसी जी पे भी दिया रखा जाएगा, बाहर दरवाजों पे भी दिया रखा जाएगा। तो मम्मी यहाँ पे पूजा करने लग गई थी, हवन वगैरह जो होता है छोटा सा हवन कर रही थी। कंडा नहीं था हमारे यहाँ पे, कंडा ख़त्म हो चुका था, तो मम्मी थोड़ा सा हवन सामग्री वगैरह होती है ना तो उसको यहाँ पे बैठ के आँगन में ही ये पूजा होती है। तो काफ़ी सारे मेरे जो सब्सक्राइबर हैं सभी के यहाँ पे आँगन वगैरह में ही होती होगी पूजा। और ये देखिए मम्मी गन्ने उठानी थी तो यहाँ पे मैं आ गई थी, तो गन्ने उठा के मैं रखने लग गई थी और मैंने वीडियो को ना थोड़ा सा फास्ट मोड पे कर दिया। इस तरीके से ही आप लोगों के यहाँ पे भी होती होगी पूजा। तो यहाँ पे ये दिया रख दिया और उसके बाद ये दिया मैं बाहर रख दूँगी, एक दिया दरवाजे पे रख दूँगी और एक दिया मैं ऊपर अभी तुलसी जी पे रखने के लिए जाऊँगी। तो परी परी वीडियो बना रही थी वरना परी हेल्प कर देती है। तो मम्मी यहाँ पे होम कर रही हैं। तो आप लोगों के यहाँ पे भी इसी तरीके से होती है Devuthani ekadashi पे पूजा, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, मुझे अच्छा लगेगा। और बस पूजा करने के बाद फिर उसके बाद यहाँ पे ना इसको ना हम सूप से ढक देते हैं। तो अभी पूजा हो रही है तो मैं सूप से ढकने लग गई थी, तो मम्मी कह रही है अभी मत ढको, अभी थोड़ी सी यहाँ पे ना वो दिया जल रहा था ना तो सूप में आग वगैरह लग जाती। तो ये हमारी पूजा पाठ हो चुकी है।
तो फ्रेंड्स हो चुकी है हमारी Devuthani ekadashi की पूजा और यहाँ पे इस तरीके से सूप ढक दिया है। तो आप लोगों के यहाँ पे भी ऐसे ही होती होगी पूजा,
बस हमें तो ऐसी ही आती है, बाकी कई लोगों के यहाँ बहुत तरीके से होती है, पर हमें तो ऐसे ही आती है तो हमने कर दी है। और यहाँ पे इस तरीके से सीढ़ियाँ वगैरह बना देते हैं तो
सो, यहाँ पे मैं खाटू श्याम जी की आरती में से आने के बाद परी बोली मम्मी मेरे सर में तेल डाल दो। तो उसके सर में डाल रही थी तेल क्योंकि उसको ना मेरे हाथ से तेल डलवाना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है तो मैं उसके सर में तेल डाल रही थी। और उसके बाद ये देखिए अभी भी हमारा जो दिया है वो जल रहा है। और जब हमने गेरू से लाइन खींची थी ना तब है ना बिल्कुल मतलब ऐसी लग रही थी। अभी परी कह रही थी कि मम्मी ये गीली गीली हो रही है और उसके बाद सूखने के बाद ना ये बड़ा अच्छा सा लग रहा था। और ये देखो हमारी कैली बैठी हुई है, कैली बैठी बैठी देख रही थी कि यहाँ पे सिंगाड़े रखे हुए हैं, मैं इनको जल्दी से चुरा के खाऊं। <laughs> तो ये कैली कभी कभी ऐसे खा लेती है।
हाथ पैरों की लड़ाई नहीं लड़नी है लात नहीं पाएगा बट इसकी बात मैं बताऊँगा। ये बहुत जिद्दी है। बोलो मैं इससे बड़ा जिद्दी हूँ। ये बहुत पहलवान है। इसके चार भाई हैं।
सो फ्रेंड्स ये है नेक्स्ट डे मॉर्निंग की क्लिप। तो यहाँ पे एक खेल दिखाने वाला ये लड़का आया हुआ था तो पता है इसकी एज ज़्यादा नहीं थी। ये दोनों भाई बहन थे, कहते हैं ना पेट पालने के लिए पता नहीं इंसान को क्या क्या करना पड़ता है। लेकिन हाँ एक बात ये मुझे बहुत अच्छी लगी कि भगवान ना इंसान को ना बहुत सारे टैलेंट दे, मिल, देता है, लेकिन किसी किसी इंसान को ही जो बहुत ज़्यादा लकी होता है उसको अपना टैलेंट दिखाने का मौका मिल पाता है ऐसे प्लेटफॉर्मों पे, जिससे कि प्लेटफॉर्मों पे जहाँ पे इन लोगों के जो टैलेंट है इसको कोई पहचान पाए। तो इसने ना मतलब बहुत अच्छा खेल दिखाया था, मतलब सबको बहुत अच्छा लगा और मतलब इतनी सफाई से खेल दिखाया, हम लोग तो इतना हंस रहे थे, हँसते हँसते लोटपोट हो गए थे। और इस लड़के की ना बातें भी बहुत अच्छी लग रही थी, ज़्यादा एज का नहीं था, बहन भी इसकी छोटी सी थी, ये देखो यहाँ पे बैठी हुई है। कहते हैं ना पेट पालने के लिए बहुत सारी चीज़ें करने पड़ती हैं इंसान को। और ये पार्ट टाइम में जॉब भी करता था। मैंने इससे पूछा था, मैंने कहा और भी कुछ करते हो, कह रहा कि दीदी मैं जॉब करता हूँ। तो यहाँ पे इसने बहुत अच्छा खेल दिखाया था, लेकिन ऐसे लोगों को सो फ्रेंड्स ये है खेल देखने के बाद की क्लिप। तो यहाँ पे बज रहे होंगे ग्यारह, साढ़े ग्यारह बज रहे होंगे। तो ये मेरी एक फ्रेंड भी हैं, भाभी लगती हैं, और दूसरा ये मेरी बहुत अच्छी सब्सक्राइबर हैं, ये मेरे सारे व्लॉग्स देखती हैं। तो यहाँ पे इनके यहाँ पे कथा थी, पहले इनके यहाँ पे कई बार अखंड रामायण वगैरह भी हुई है, सुंदरकांड हुआ है, इन्होंने मुझे कई बार बुलाया पर मैं नहीं जा पाई। तो आज मैंने कहा आज मुझे जाना है, क्योंकि मुझे हर बार ये बुलाती हैंगी और कोई भी हमें बहुत प्यार से बुलाए तो हमें ज़रूर जाना चाहिए। और मेरे जाने से बहुत ज़्यादा खुश भी हो गई थी, लेकिन मैं ज़्यादा देर नहीं बैठी थी, क्योंकि आज
बच्चों की छुट्टी थी ना तो इस वजह से मुझे घर पे मतलब जल्दी आना था तो मैं जल्दी आ गई थी, लेकिन उन्होंने मुझसे बोला कि रिया, जब भी आपको टाइम मिले ना तो किस दिन फ्री टाइम में आना और फिर हम लोग खूब सारी बातें करेंगे, कहीं घूमने चलते हैं। तो मैंने कहा हाँ ज़रूर चलेंगे। कह रही मुझे अच्छा लगेगा कि मैं आप, आपके साथ घूमने जाऊँगी। तो मैंने कहा ठीक है, कभी किसी दिन टाइम मिलता है तो चलते हैं। और उसके बाद यहाँ पे ये है शाम की क्लिप। तो यहाँ पे मैं आज बना रही थी चटनी। तो चटनी के लिए मैंने यहाँ पे हरा धनिया, दो टमाटर, हरी मिर्चें, एक अदरक का टुकड़ा, लहसुन और मैंने इसमें नमक डाल दिया है। तो हम बनाने जा रहे हैं चटनी। और मैं चटनी के साथ पता है क्या बनाने वाली हूँ? आलू के पराठे। और आलू के पराठे के साथ हरी चटनी, मेरे को तो मुँह में पानी आ रहा है अभी, लेकिन ये एक दिन पहले की क्लिप हैगी। तो यहाँ पे मैंने इसमें नींबू भी निचोड़ दिया और हमारी चटनी बनके तैयार हो गई है। साथ ही साथ यहाँ पे हमारे आलू भी उबल चुके हैं। तो आलू मैंने बहुत सारे उबाले थे और पता है क्या हुआ, एक थोड़ी सी गड़बड़ हो गई है। हमारे यहाँ ना अब की बार आलू थोड़े से मीठे आ गए हैं, तो मीठे आलू ना खाने में इतने टेस्टी नहीं लगते हैं। तो यहाँ पे मैंने आलूओं को छटने में पलट दिया और उसके बाद यहाँ पे मैंने दूध गर्म होने भी रख दिया है। तो ये मेरे शाम का काम होता है। और उसके बाद काफ़ी सारे दोपहर के बर्तन हो रहे थे जो कि मैंने धो दिए। शाम को चाय वगैरह बनती है, बच्चे दोपहर में खाना खाते हैं और अभी आलू वगैरह उबाले तो काफ़ी सारे बर्तन हो गए थे, तो मैंने उन बर्तनों को भी धो दिया। और यहाँ पे मैंने आलू का जो पेस्ट होता है वो भी तैयार कर लिया। इसमें मैंने घर का पिसा हुआ नमक मिला दिया है। घर के पिसे हुए नमक की जो रेसिपी है मैं आप लोगों को पहले बता चुकी हूँ कि मैं घर पे जो नमक बनाती हूँ उसमें क्या-क्या चीज़ें ऐड करती हूँ। और उसके बाद यहाँ पे मैंने आटा गूंद के रख दिया था पहले, क्योंकि अगर आटा पहले से गूंद के रख दो ना तो पराठे हमारे थोड़े से अच्छे बनते हैं, टेस्टी बनते हैं। और मुझे ना आलू के पराठे में ना हरा धनिया बहुत अच्छा लगता है, लेकिन हमारे घर पे कोई नहीं खाता, तो इसलिए मेरे को ना मैं ऐड नहीं करती। जब मेरा बहुत खाने का मन करता है ना तो मैं क्या करती हूँ, खूब सारा धनिया काटती हूँ और अपने जो तीन चार पराठे बनाती हूँ ना, अपने लिए दो तीन पराठे जो भी बनाती हूँ तो मैं उसमें खूब सारा हरा धनिया डाल देती हूँ। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना किस किस को पराठे में हरा धनिया अच्छा लगता है, हरी चटनी अच्छी लगती है। मेरे तो फेवरेट है हरा धनिया, मेरे को बहुत पसंद है। तो यहाँ पे हम सेक रहे हैं पराठे और आप लोग सोच रहे हैं कि दीदी आप किससे सेक रहे हो, तो मैं ना सरसों के तेल से सेक रही हूँ अभी। इसलिए सेक रही हूँ सरसों के तेल से क्योंकि बच्चों को और मुझे ना जुकाम हो रहा है। अगर सरसों का तेल खाते हैं ना तो वो ज़्यादा नुकसान नहीं करता। और जैसे कि हम रिफाइंड वगैरह खाते हैं या फिर डालडा तो खैर हम खाते ही नहीं है, जो रिफाइंड वगैरह खाते हैं ना तो वो नुकसान करता है और सरसों का तेल नुकसान नहीं करता है। तो इसलिए मैं सरसों के तेल से पराठे सेक रही थी और सरसों के तेल के पराठे भी बहुत अच्छे लगते हैं। काफ़ी सारे लोग नहीं खाते हैं, जब जैसा होता है मैं तब वैसे <laughs> मैनेज कर लेती हूँ। और वैसे भी ना अभी हमारे यहाँ पे आज तेल था नहीं, थोड़ा सा मतलब ऐसा था कि तेल ख़त्म हो रहा था और आज है ना शनिवार हो रहा था तो इस वजह से तेल आया नहीं था। तो आप लोगों को आज का ब्लॉग कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर।